नमस्कार, मैं आशीष पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pariksha Plus में। RRB ALP क्या रहेगी Salary, क्या आपका जॉब प्रोफाइल है, कितना तक आप कमा सकते हैं अगर आप RRB ALP बनते हैं, क्या ये सच में कहा जाता है कि एक लाख की Salary हम उठा सकते हैं, क्या इसकी सच्चाई क्या है, उसके बारे में मैं ज़रूर बताऊंगा आपको। ठीक है, तो जो बच्चे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कौन-कौन लोग एएलपी बन सकते हैं इसके बारे में भी एक शॉर्ट टर्म में मैं आपको बता दूंगा कि क्या आपका प्रोसीजर होता है, कैसे एग्जाम दिया जाता है, फिर आपको ज्वाइनिंग के बाद क्या-क्या आपकी WORKING, आपकी Salary कैसे मिलती है, ये ध्यान रखिएगा। तो चलिए बात करते हैं हम लोग कि अगर जो बच्चे अभी आप तैयारी कर रहे हो या करने की सोच रहे हो तो टीम Pariksha Plus के द्वारा बेहतरीन कोर्स चलाया जा रहा है। मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये में ये आपके टेक्नीशियन RRB ALP और टेक्नीशियन इन दोनों का कोर्स आपका स्टार्ट कर दिया गया है। साथ ही साथ जो बच्चे अगर आईटीआई नहीं किए हैं, नॉन टेक्निकल वाला भरना चाहते हैं, एनटीपीसी जो आने वाला है जुलाई में, तो जुलाई में आपके एनटीपीसी का भी आपका कहीं ना कहीं ये चार सौ निन्यानवे रुपये में कोर्स लॉन्च किया गया है। इसकी भी क्लासेस स्टार्ट हो गई हैं, इसकी भी क्लासेस स्टार्ट हो गई हैं। आप Pariksha Plus एप्लीकेशन से जुड़ सकते हैं या वेबसाइट से जुड़ सकते हैं। तो चलिए हम बात करते हैं कि इसमें Salary क्या बनेगी। और पहले ही बात की Salary जाने से पहले आप सभी लोग Salary के ही लिए उत्सुक होंगे, लेकिन सबसे पहले कि आपको बता दें कि जो एएलपी होता है ये ग्रुप किस ग्रुप का होता है। जैसे एक रेलवे में ग्रुप डी आता है ना, वैसे ये ग्रुप सी की पोस्ट होती है। ठीक है, रेलवे की ये ग्रुप सी की पोस्ट होती है, असिस्टेंट लोको पायलट जिसका नाम होता है। इसमें एजुकेशन आपको क्या चाहिए, क्या ELIGIBILITY रखते हैं, तो आप ये फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो दस के साथ अगर आईटीआई है आपके पास तब आप भर सकते हो, और डिप्लोमा, बीटेक, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स आपने किया है तब आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, ये ध्यान रखिएगा। मेडिकल इसकी थोड़ी हाई होता है, ए वन क्लास का मेडिकल इसमें चाहिए। ए वन क्लास मतलब आपका डिस्टेंस विजन जो होगा वो छह बाई छह का होना चाहिए, बिना ग्लास का चश्मा वश्मा नहीं लगना चाहिए, छह बाई छह आपकी आंख होनी चाहिए, और जो नियरेस्ट वाला होगा वो भी पॉइंट सिक्स पॉइंट सिक्स का होना चाहिए। कोई भी आपको colour vision, binocular vision, night vision की शिकायत नहीं होना चाहिए। और एज इसकी अट्ठारह से तीस है, ये ध्यान रखिएगा। और इस साल तो तीन साल की आपको छूट भी दी गई है। बाकी ये तो जनरल का मैं बता रहा हूं, बाकी कैटेगरी में एससी को आपको पांच साल को और ओबीसी को तीन साल की छूट तो सेंट्रल के हर उसमें मिलता ही है, वो तो काउंट होगा ही काउंट होगा। इसके बाद भी आपको तीन साल का इस साल रिलैक्सेशन दिया गया है, इसको भी ध्यान रखिएगा। चलिए अब हम बात करते हैं क्या पैटर्न रहेगा? जब आप फॉर्म फिल कर लेंगे तो आपका पहला एग्जाम होगा, जिसको हम लोग कंप्यूटर बेस्ड सीबीटी वन एग्जाम होता है, साठ मिनट का होता है। नंबर ऑफ क्वेश्चन आपके इसके पचहत्तर होते हैं, पचहत्तर मार्क्स के होंगे, ये ध्यान रखिएगा। इसमें रीजनिंग, मैथमेटिक्स, जनरल साइंस और जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन रहेंगे। निगेटिव मार्किंग आपका वन बाई थर्ड होगा। इसी तरह ये सिर्फ आपका एक शॉर्ट लिस्टिंग के लिए होता है, कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्टिंग करने के लिए, ये मेरिट इससे नहीं बनती है। शॉर्ट लिस्टिंग होंगे इनकी मेरिट बना के, फिर इसका कोई कार्य जो है, मतलब इसके मार्क्स का जो है आपको सिलेक्शन में मार्क्स इसका मायने नहीं रखता है, बस सेकंड स्टेज के लिए शॉर्ट लिस्टिंग करता है। सीबीटी टू जो होता है आपका, इसमें दो पार्ट होते हैं, ए और बी। पहला दो घंटे, टोटल ड्यूरेशन जो होता है दो घंटा तीस मिनट का होता है, एक सौ पचहत्तर क्वेश्चन होते हैं दोनों मिला के। पार्ट ए में नब्बे मिनट का होगा, सौ क्वेश्चन होगा, जो इसी के बेसिस पर आपकी मेरिट बनेगी, जिसमें math, reasoning, science and engineering के क्वेश्चंस रहेंगे आपके। और पार्ट बी जो होगा वो साठ मिनट का होता है, इसमें पचहत्तर क्वेश्चन होते हैं, वो क्वालिफाइंग होता है, पैंतीस परसेंट लाना होता है, और इसमें आपके ट्रेड के क्वेश्चन होते हैं, जो भी आप ट्रेड है ना उससे रिलेटेड एक सब्जेक्ट होता है। इसका आपका मेरिट पे कोई असर नहीं, लेकिन एक क्वालिफाइंग पेपर होता है, आपको क्वालिफाई करना जरूरी होता है। निगेटिव मार्किंग वही वन बाई थर्ड आपकी रहती है इसमें भी, तो मतलब मेरिट आपकी इसी नब्बे मिनट में जो सौ क्वेश्चन होता है, ठीक है, मैथ, रीजनिंग और साइंस एंड इंजीनियरिंग की, यहीं से आपकी मेरिट बनाई जाती है। अब आते हैं कि इसका ग्रेड पे क्या है, Salary पे आ जाए तो उन्नीस सौ ग्रेड पे की ये जॉब होती है, और इसका जो बेसिक स्टार्ट होता है उन्नीस हजार नौ सौ से लेकर तिरसठ हजार दो सौ, ये लेवल टू का है। लेवल टू का जो बेसिक देखोगे यहां से स्टार्टिंग होती है इसकी, ठीक है। तो एएलपी एक प्रकार का रनिंग स्टाफ है। क्या है? रनिंग स्टाफ। इसको मतलब कोई छुट्टी नहीं है, जब चाहे तब बुला लिया जाता है। तो रनिंग स्टाफ में एक फायदा होता है कि जो उनका बेसिक होता है उसमें उसको इंक्रीज करके मिलता है। अभी मैं बताऊंगा। तो Salary जो मैंने यहां लिखा है बावन से बासठ हजार के बीच, और वन एक लाख भी आप Salary पा सकते हो, ऐसी बात नहीं है। कई ऐसे सेल आपके लोग हैं जो Salary डेढ़ डेढ़ लाख आपके Salary उनकी बनती है, ये ध्यान रखिएगा। तो बावन से बासठ तो ये बनना ही बनना है, ये ध्यान रखिएगा, इतना तो मिनिमम आपका बने। ये एक Salary स्लिप है लखनऊ जोन का, आप देख लीजिए, ये लखनऊ जोन का Salary स्लिप मैं आपको दिखा दूं यहां पर, हाँ लखनऊ जोन का Salary स्लिप है ये, यहाँ पे एएलपी लिखा हुआ है। देखिए जब आप ट्रेनिंग में जाते हो, पहले तो आप जैसे ही पास हो गए तो आपको ट्रेनिंग कराया जाएगा। ट्रेनिंग कराने के समय आपकी जो Salary होती है वो उतनी ज्यादा नहीं होती है। आप ट्रेनिंग एएलपी होते हो उस समय, आपकी जो पोस्ट मिलती है आपको ट्रेनिंग एएलपी मिलती है, ठीक है। तो ट्रेनिंग एएलपी में आपको बेसिक मिलेगा, आपको बेसिक मिलेगा उन्नीस हजार नौ सौ, है ना, उन्नीस हजार नौ सौ नौ सौ प्लस आपको डीए मिलता है, ये मिलता है तो ऑलमोस्ट आपका कहीं ना कहीं तीस बत्तीस हजार के आसपास ऑलमोस्ट ये आपका डीए आपका छियालीस परसेंट चल जाए तो वही सत्ताईस अट्ठाईस हजार के आसपास आपको कहीं ना कहीं इसका मिलेगा, है ना, ये ध्यान रखिएगा। <clears throat> छब्बीस सत्ताईस हजार के आसपास इसको आपका मिलेगा, जब आप छब्बीस के से सत्ताईस के तक मिलेगा आपको, जब एज ए आप क्या करोगे, एज ए ट्रेनर रहोगे, एज ए ट्रेनिंग पे रहोगे, ठीक है, डीए ही आपको मिलता है, बाकी आपको चीजें नहीं मिलती हैं, ये चीजें ध्यान रखिएगा। लेकिन जब आप एज ए एएलपी ज्वाइन करते हो, असिस्टेंट लोको पायलट ज्वाइन करते हो, तब आपकी Salary जो होती है वो आपकी अच्छी खासी हो जाती है और यहीं पर आप लाखों तक कमा सकते हैं। जो मैंने कहा ना लाखों तक कमा सकते हैं, वो यहीं पर कमा सकते हैं। तब आपको देखिए क्या होता है कि बेसिक पे तो है ही आपका, डियरनेस अलाउंस जो होता है ये तिरालीस हजार अंठानवे, तिरालीस सौ अंठानवे लिखा है, हाँ ये उन्नीस हजार नौ सौ बेसिक है, बेसिक तो वही रहेगा, ये फोर थ्री नाइन एट है। और हाउस रेंट आपको मिलता है, जगह जगह ट्रांसपोर्ट मिलता है। अब यहां जो ये ये है ये और किसी में नहीं मिलता, किलोमीटर अलाउंस, किलोमीटर अलाउंस मिलता है। जितना आप किलोमीटर चलाओगे उतना आपका अलाउंस बनता है। तो ये आप जैसे अभी यहां पर जिनका Salary है, इन्होंने जितना देखो कम ट्रेन चलाओगे तो कम मिलेगा, जितना ज्यादा चलाओगे तो ये चीज बढ़ती जाती है। बीस बीस हजार, चालीस चालीस हजार लोग, ये खाली आपका किलोमीटर अलाउंस उनका हो जाता है, चालीस चालीस हजार तक किलोमीटर अलाउंस हो जाता है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा। तो चालीस बीस साठ वैसे ही हो गया, बेसिक जोड़ लो तो। तो ये अलाउंस जो है सबसे बेहतरीन है। बाकी टार्च का अलाउंस मिलता है, आ, क्योंकि ये रनिंग स्टाफ होते हैं, कोई छुट्टी तो होती नहीं है, तो इनको नेशनल हॉलीडे पे के दिन भी काम कराया जाता है, तो काम कराया जाएगा तो उसका भी नेशनल हॉलीडे का भी इनको चार्ज दिया जाता है। तीन सौ चौरासी रुपए एक, ऐसे चार सौ समथिंग रुपए एक यूनिट का मिलता है। फिर नाइट ड्यूटी अलाउंस भी इनको मिलता है, नाइट में जब ड्यूटी करते हैं तो उसकी भी अलाउंसेस मिलते हैं, ये ध्यान रखिएगा। तो एक मोटा मोटा मैं बताऊं तो बेसिक Salary आपकी उन्नीस हजार नौ सौ होती है। रनिंग स्टाफ होने के नाते इनके बेसिक में पच्चीस तेरह परसेंट जोड़ के और मिलता है, क्योंकि इनका रनिंग स्टाफ है, जब चाहे तब इनको बुला लिया जाता, कोई ऐसी छुट्टी नहीं होती, फिक्स नहीं होता है, ये ध्यान रखिएगा। इस वजह से इनको तेरह परसेंट, बाकी और किसी में नहीं होता है ऐसा कि बेसिक में इंक्रीज करके मिले, तो इनकी बेसिक तेरह परसेंट इंक्रीज करके, मतलब उसमें पच्चीस सौ सतासी जोड़ दोगे आप, ठीक है, तो आप उसके बाद वो बेसिक बनेगा, उस पे आपका अब छियालीस परसेंट डीए लगता है, दस हजार तीन सौ चौवालीस होता है। मतलब आपको अगर हम उन्नीस हजार नौ सौ की बात करें और इसमें आपको पच्चीस सतासी जोड़ दिया जाए तो सात आठ नौ पांच चौदह नौ दस ग्यारह एक बारह एक एक दो बाईस चार सौ सतासी, हाँ बाईस चार सौ सतासी पर आपका छियालीस परसेंट इस समय सेंट्रल का डीए चल रहा है, तो दस हजार तीन सौ चौवालीस तो आपका डीए हो गया। उसके बाद से आपको मान के चलो चौबीस सौ रुपया आपका हाउस रेंट अलाउंस मिलेगा, ट्रांसपोर्ट अलाउंस मान के चलो ग्यारह सौ रुपया, और किलोमीटर अलाउंस एक मैं जनरल मान लूं, क्योंकि ये किलोमीटर अलाउंस 3.7 पर किलोमीटर के हिसाब से आपको मिलता है। जितना आप चलाओगे उतना ही आपको ये मिलता, ये बढ़ता जाएगा। और ये मान लो अगर आपका पचास हजार हो गया तो बाकी ये देखो बीस तीस तीस पचास तीस अस्सी के आसपास पहुंच रहे हो, लाखों में खेलने। तो जितना ये आपका किलोमीटर आप जितना दौड़ोगे उतना आपका पैसा बनेगा, बस कहने का मतलब ये है, ठीक है। तो एक मैंने मिनिमम चौदह हजार मान लिया कि आपका यहां से आ रहा है किलोमीटर अलाउंस से, फिर एनएचए हो गया, ड्रेस अलाउंस हो गया, नाइट हो गया, सेल, इन सबको मिला के बारह सौ रुपया आपको हो गया मिल रहा है। बारह सौ से पंद्रह सौ आप मान के चलो कि आपको मिलेगा। टोटल Salary जो आपकी बनेगी इक्यावन हजार पांच सौ तिरासी बनेगी। उसमें आपका पेंशन स्कीम के तहत एनपीएस अगर बत्तीस सौ कट पिट जाता है तो आपको अड़तालीस हजार तीन सौ तिरासी इन हैंड आपको मिलेगा ही। तो वही मैंने कहा अड़तालीस से बावन तो आपको एज ए जब एएलपी ज्वाइन करोगे और बहुत मिनिमम अगर आप ट्रेन चला रहे हो, बहुत मिनिमम के ट्रेन चलाओगे तभी आप चौदह हजार रुपया यहां, तब आपका ये बढ़ेगा। अगर आप रनिंग आपकी ज्यादा है, आप आ, मतलब ऐसे जोन में हो जहां आपको ज्यादा से ज्यादा ट्रेन मिल रही है, है ना, तो आपका ये पोर्शन ज्यादा हो जाएगा, तो Salary भी आप उसी हिसाब से इंक्रीज होती चली जाएगी आपकी, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो वो आपका है कि Salary आपकी कैसे कैसे वेरी करेगी, तो मेन उसमें यही होता है किलोमीटर। अब इसलिए होता क्या है कि जब भी ट्रेन आप लेके जाते हो, पहले तो आपको असिस्टेंट होते हो आप, असिस्टेंट मतलब एक तो लोको पायलट होगा, उसके आप सहायक होते हो, आपको तुरंत ट्रेन चलाने के लिए नहीं बोला जाता। ट्रेनिंग के बाद जब आते हो तो आप लोको पायलट के साथ उनका सहायक बनते हो, असिस्टेंट लोको पायलट। तो असिस्टेंट लोको पायलट की WORKING क्या है वो मैं दिखा दूंगा। फिर बाद में धीरे धीरे जब आपका समय बिता लेते हो तो आप, आपको लोको पायलट बनाया जाता है, आपके प्रमोशन जब होते हैं तो, तो असिस्टेंट लोको पायलट है, तो जब आप जितना आप रनिंग में रहोगे, ट्रेन में ले जाओगे, उतना ही आपकी ये किलोमीटर अलाउंस बढ़ता जाता है। आपका लोको पायलट भी साथ में रहेगा, आप भी रहेंगे, उनके सहायक होते हैं आप, ये ध्यान रखिएगा। तो बेसिकली जब भी आप एक बार ट्रेन लेके निकलते हो, तो ट्रेन लेके निकलने के बाद जब आप ड्यूटी किसी और स्टेशन या किसी जगह जाके चेंज करते, दूसरे एलपी आके वहां कवर करता है, मान लो चौदह घंटा या बारह घंटा जहां भी आपको भेजा गया, तो वो करने के बाद आप मिनिमम का आठ घंटा का रेस्ट आपको दिया जाता है। और उसके बाद से फिर आपको ये देखा जाता है कि अगर ट्रेन कोई और आपको ले जानी हो अपने जोन में जहां से आप आए हो, तो हो सकता है वो ट्रेन अवेलेबल हो आठ घंटा में, मिनिमम आठ घंटा आपको रेस्ट दिया जाएगा, वहां पूरा बाकायदे आपको रहने का, खाने का सब कुछ सुविधा वहां मिलता है।
उसके बाद से आपको अगर ट्रेन उधर से आप जहां से लेके आए थे उधर की तरफ ही फिर से ट्रेन लेके जाना है और कोई लेके आ, ट्रेन आ रही है, वो अवेलेबिलिटी पे डिपेंड करता है कि आठ घंटे बाद मिल जाए या सोलह घंटे बाद मिल जाए। तो ये भी होता है कि कभी-कभी आपको सोलह घंटे का भी रेस्ट मिल जाता है। तो ये मिनिमम आठ घंटे का तो रेस्ट मिलेगा जब आप एक रनिंग करके एक पूरा करके आओगे, एक ट्रेन को अपने जहां तक आपको ले जाने का वो मिला है इंस्ट्रक्शन वहां तक छोड़ के आओगे तो एटलीस्ट आठ घंटे को आपको क्या दिया जाता है, आठ घंटे का आराम दिया जाता है, लेकिन कोई छुट्टी नहीं होती, ये ध्यान रखिएगा। अब यहां WORKING क्या है इनकी, एएलपी क्या कार्य क्या करते हैं, तो ALP will check the loco properly, wheel level, circuit coupling, train की कपलिंग सही से हुई है कि नहीं इंजन के साथ, जिसको शंटिंग कहा जाता है। तो ये चीजें आप देख लीजिए कि ऑयल लेवल कैसा है, सब कुछ सर्किट सही है, पूरा चेक करेंगे। जब ट्रेन जब भी स्टेशन से निकलना होगा उसे आप असिस्टेंट लोको पायलट हैं तो आपको सब कुछ रेडी टू मूव है कि नहीं, उसमें कोई फॉल्ट कोई दिक्कत, ये सब आपको चेक करना होता है। दूसरा आपका whistle and signal exchange with the guard well as station employee, मतलब स्टेशन मास्टर से गार्ड से आपको सिग्नल कंफर्म करना होता है, ये सब चीजें आपकी जिम्मेदारी होती है। ड्यूरिंग राइड और चलते समय continuously watching the upcoming signal, कौन सा सिग्नल आ रहा है ये लोको पायलट को बताना, सिग्नल को आपको ऑब्जर्व करना, ठीक है, सभी सिंबल को देखना, स्पीड लिमिट बोर्ड को देखना और ड्राइवर से मतलब लोको पायलट से संपर्क में रखना, ठीक है। उसके बाद से हाँ <clears throat> ये सब चीजें आपको करना होता है। और क्या है, updation of record, data log sheet, मतलब ओवरऑल कि आपका इस, इस स्टेशन पे आपकी ट्रेन कितने दूर रुकी, कितना स्पीड से कब तक हमने इतने दूर में इतना स्पीड बना रखा, वो सब आपको रिकॉर्ड करना होता है। लोको पायलट को नहीं कुछ करना होता, सब आपको करना होता है, असिस्टेंट लोको पायलट को किस स्टेशन पे पहुंची, कितना देर समय लिए, लेट हुआ तो क्यों लेट हुआ, कितने स्पीड ऑन एवरेज हमारी रही है इस पूरे यात्रा के दौरान, तो वो सब चीजें आपको यहां पर अपडेट करना होता है, एक रिकॉर्ड बनाना होता है। Help loco pilot while trouble shooting during engine failure, अगर आपका इंजन फेल हो जाता है, कुछ दिक्कत आ जाती है, तो उसमें आप लोको पायलट को क्या करोगे, लोको पायलट की हेल्प करते हैं। चैन पुलिंग हो गई तो फिर से recoupling after alarm and chain pulling done by the passenger, फिर से आपको ट्रेन को स्टार्ट या रिकपलिंग करके फिर से उसको स्टार्ट करने के लिए आपको क्या करना होता है, सहाय लोको पायलट की मदद करनी होती है। तो ये सब चीजें हैं, ठीक है। जब भी आपका चैन पुलिंग हो जाए, जब भी हो जाए कुछ भी, तो ऐसा आपको करना होता है। इसके बाद से आपको हम बात करें कि आपका जो टाइमिंग है, कोई टाइमिंग फिक्स नहीं है। जब आपको जब भी आपका ट्रेन आपको ले जाना होगा, आपको दो घंटे चार घंटे पहले है ना आपको सूचित किया जाएगा, आपको एक फोन आएगा है ना कि आपको दो घंटे या चार घंटे बाद एक ट्रेन को लेके जाना है फला जगह से फला जगह। बाकी ऐसा कोई टाइम शेड्यूल आपका नहीं रहता है, ये ध्यान रखिएगा।
कोई ऑफ नहीं मिलता है क्योंकि आप रनिंग स्टाफ हो। आठ घंटे का रेस्ट मिनिमम आपको दिया जाता है। अगर एक बार आप ट्रेन लेके निकल गए और वहां पे आपने साइन आउट कर दिया, जहां आप लेके गए हो, जहां तक आपको भेजा जाना था, वहां से आपको आठ घंटे वहां पर रेस्ट मिलेगा। हो सकता है फिर आपको अपने हेडक्वार्टर बुला लिया जाए या वहीं से दूसरी ट्रेन ले आना हो, तभी भी आपको आठ घंटे का रेस्ट मिलेगा। उसके बाद से यहां पर देखिए प्रमोशन की बात करें तो ये तो रेलवे के उससे ही मैंने लिया था प्रमोशन कि आपके प्रमोशन कैसे होते हैं। तो पहले आप असिस्टेंट लोको पायलट के तौर पे ज्वाइन करते हो, यहां ध्यान दीजिए, और असिस्टेंट लोको पायलट के बाद आपका प्रमोशन होता है सीनियर असिस्टेंट लोको पायलट पर, ठीक है। यहां पर आपका ग्रेड पे 1900 ही रहता है, ग्रेड पे में कोई बदलाव नहीं रहता है, सीनियरिटी थोड़ी सी आपके अंदर आ जाती है, ये ध्यान रखिएगा। आप सीनियर एएलपी बन जाते हो, एक बोला जाए दो साल में कहा जाता है, डिपेंड करता है कि आगे कैसी वैकेंसी और रिजर्वेशन के बेस पर सीटें खाली हैं, उसी के आप पर ये आपका जो है प्रमोशन भी डिपेंड करता है। तो आप सीनियर एएलपी बनते हो, जो आपका यहां पर, अच्छा यहां पे ग्रेड पे नहीं, ग्रेड पे आपका 2400 हो जाता है, है ना। यहां पर आपका ग्रेड पे जो 1900 से था वो 2400 हो जाता है, 1900 नहीं होता है। तो सीनियर असिस्टेंट लोको पायलट में 2400 ग्रेड पे हो जाता है। फिर आपको लोको पायलट शंटिंग बनाया जाता है, ठीक है। प्रमोशन आपकी किसमें होती है, लोको पायलट शंटिंग में होती है। शंटिंग का मतलब होता है कि जब ट्रेन आपकी मान लो कोई जानी है स्टेशन पे, ये ड्यूटी जानते हैं सर, आप जब शंटिंग में आ जाते हो तो थोड़ा सा आपका अगर शंटिंग में हो गया तो आप थोड़ा सा जॉब एक टाइमिंग आपका फिक्स होता है थोड़ा मोड़ा। तो उसमें क्या होता है कि जैसे ट्रेन है कहीं जाना है तो इंजन को अलग करना, इंजन को फिर से लगाना, ठीक है, ये सब कार्य आपको स्टेशन पर देखना होता है। तो ये लोको पायलट शंटिंग का कार्य मिल जाता है 2400 ग्रेड पे की है। तो इसी से आप थोड़ा सा आप आगे बढ़ोगे तो ये आपका लोको पायलट शंटिंग में आपको मिलता है। इसी के समकक्ष आप कह सकते हो कि कई कई जगह पे आपके लोको पायलट गुड्स बना दिए जाते हैं, शंटिंग की बजाय गुड्स में आप चले जाते हो, लोको पायलट गुड्स में चले जाते हो आप। सेम यहां पर लोको पायलट गुड्स, जब यहां से प्रमोशन होता है आपका, यहां से जब प्रमोशन होगा तो आप या तो गुड में चले जाओगे या आप लोको पायलट शंटिंग ग्रेड वन में चले जाओगे। जैसे ये ग्रेड टू है और ये ग्रेड वन है, समझ रहे हो। तो लोको पायलट शंटिंग का प्रमोशन जब होगा तो या तो वो लोको पायलट गुड्स में चला जाता है और या तो आपका लोको पायलट शंटिंग ग्रेड वन में चला जाता है, ठीक है। तो बयालीस सौ ग्रेड पे यहां पर भी देख रहे हो, बयालीस सौ ग्रेड पे यहां पर भी आप देख रहे हो। तो ग्रेड पे आपकी वही है प्रमोशन वाली, तो कभी इसमें हो जाता है, जैसे सीट जहां जैसे खाली होगी वैसे आपको प्रमोट कर दिया जाता है। जब आप इन दोनों जगह पर पहुंच चुके हो आपको, अब आपका प्रमोशन क्या होगा, लोको पायलट पैसेंजर पे होगा, ठीक है। गुड्स मतलब जो आपके सामान ले जाती है, मालगाड़ी जो हो गई वो वाली आपके गुड्स में आपका हो जाता है, उसमें आप लोको पायलट बन जाओगे, मतलब उस ट्रेन को चलाओगे। देखो लोको पायलट लिख दिया ना, तो अब एज ए ड्राइवर आप मेन आप उसके पायलट रहोगे, ठीक है। तो ये हो गया।
अब यहां लोको पायलट पैसेंजर हो गया। अब आपकी प्रमोशन क्या होगी, लोको पायलट पैसेंजर। और यहां पर यह भी हो सकता है कि आप यहां से डायरेक्ट लोको पायलट गुड से आप क्या क्या हो जाओ, यहां पे तक गए इस वाले पर, देखो यहां से इसका है ना, यहां इस वाले पे आपका लोको पायलट पैसेंजर, मतलब गुड से अब आपका पैसेंजर में हो जाएगा। तो अब पैसेंजर ट्रेन जो होती है उनका आपको मिल जाएगा चलाने के लिए। अब पैसेंजर के बाद आपका प्रमोशन कैबन क्रू मतलब कंट्रोलर में होता है, क्रू कंट्रोलर में हो जाएगा या पावर कंट्रोलर में हो जाता है, ये ध्यान रखिएगा। यहीं पर आप ये बात, एक बात ध्यान रखिए, यहीं पर आपको कहीं ना कहीं क्रू कंट्रोलर या पावर कंट्रोलर में होता है। उसके बाद से आप पैसेंजर ट्रेन के बाद जब आप पैसेंजर ट्रेन के लोको पायलट बनते हैं तो अगला प्रमोशन आपका बयालीस सौ ग्रेड पे का होगा, तो यहां पर आपको लोको पायलट मेल मिल जाता है। ठीक है, क्या मिलता है, लोको पायलट मेल, मतलब जो सुपरफास्ट गाड़ियां हैं उनका आपको पायलट बना दिया जाता है। तो जैसे जैसे आप आगे प्रमोट होते जाते हो वैसे वैसे आपकी सुविधाएं और अच्छी होती जाती हैं। ठीक है, थोड़ा सा जॉब में और अच्छा फीलिंग आने लगता है, आपको बेस्ट लगने लगता है। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। जब आप बन जाओगे तो यहीं पर आपको चीफ लोको इंस्पेक्टर है ना, चीफ लोको इंस्पेक्टर, या आप यहां से भी प्रमोट होके आते हो जब आपको क्रू कंट्रोलर बनाया जाता है, या आप मेल वाले में देखो यहां कहीं कहीं जगह जब आप पैसेंजर के लोको पायलट रहोगे तो हो सकता है आपको क्रू कंट्रोलर का काम दे दिया जाए या पावर कंट्रोलर का काम दे दिया जाए, या आपको प्रमोट करके यहां पर देखो यहां से भी आप यहां पर जा सकते हो कि हो सकता है अभी इधर सीट नहीं खाली है तो आपको पहले मेल वाले में डाल दिया गया, मेल वाले के बाद आपको क्रू कंट्रोलर में डाल दिया जाए। फिर आपको यहां से जब प्रमोशन आपकी होगी, क्योंकि ये एक ही लेवल पे आ रहे हैं, यहां से जब आपकी प्रमोशन होगी क्या ग्रेड पे आपको छियालीस सौ मिलेगा। यहां छियालीस सौ ग्रेड पे पर आप चीफ लोको इंस्पेक्टर बनते हैं ओवरऑल। तो एक जो सिनेरियो होता है यहां पर देख रहे हो ना कि यहां से आप यहां पे जा सकते हो, फिर उसके बाद से आप बयालीस सौ ग्रेड पे है ना तो आप यहां से इधर जा सकते हो या बयालीस सौ ग्रेड पे पर आप इधर जा सकते हो। ठीक है, इन दोनों में आप बन सकते हो, सेम चीज है। ये आदमी ये, ये वाला पोस्ट मिल जाए, ये वाला पोस्ट मिल जाए, इसके बाद तो आपका सेम होता है। ऐसे ही यहां पर है। अगर हम बात करें जिसे हम बयालीस सौ ग्रेड पे है पे हैं यहां पर दोनों पर, तो यहां भी आपका बयालीस सौ ग्रेड पे का होता है। तो इन तीनों में से हमें कोई भी पद मिल जाएगा, फिर हमारा promotion as a chief loco inspector होता है। अब हम यहां पर देखते हैं आपका ये पहले आप असिस्टेंट लोको पायलट, फिर सीनियर असिस्टेंट लोको पायलट, ये उन्नीस सौ ग्रेड पे हो जाएगा, ये चौबीस सौ ग्रेड पे हो जाता है। लोको पायलट सेंटर में होता है, फिर गुड्स में होता है, फिर पैसेंजर में, फिर मेल का आप बनते हो, और उसके बाद से आपका लोको पायलट, क्योंकि यही लोको पायलट मेल वाले में ही आपका क्रू वाला आ जाते हैं, तो आप क्रू भी बन सकते हो, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। यहीं पर चीफ लोको पायलट इंस्पेक्टर आपका पद होता है। अब यह कितने समय में होता है, कोई कहता है चार साल, पांच साल, सात साल, ये कोई निश्चित नहीं है कि आपका प्रमोशन कब कैसे होगा। जहां पे आप जोन हो, जैसे ऊपर सीटें खाली होंगी, रिजर्वेशन के बेसिस पे होता, हो सकता है किसी के रिजर्वेशन पे आप जिस पद पे ज्वाइन किए हो, दूसरा कोई जो है अदर कास्ट का है, आगे कास्ट वाइज सीटें खाली हैं तो उसका प्रमोशन हो जाए, आपका प्रमोशन ना हो, ये भी होता है। तो ये चीजें भी आपको ध्यान रखना है। अंतिम में आप बनते हो assistant division mechanical engineer ADME, ये पद आपको फिर मिलता है, ठीक है। ऐसा डिपार्टमेंटल एग्जाम भी होते रहते हैं, इनको सब दे के आप लास्ट में ADME assistant division mechanical engineer का पद आपको मिलता है। तो ये आपके पूरा का पूरा प्रमोशन हो गया कि आप as a loco pilot join करते हो तो क्या क्या आप बन सकते हो। तो Salary जितना इसमें है उतना किसी में नहीं है, मतलब आप ग्रुप डी का पद कर लो या टेक्नीशियन का कर लो, वहां आप एक फिक्स रहोगे, लेकिन एएलपी में जितना आप दौड़ोगे उतना ही आपकी Salary इंक्रीज करती जाती है। तो जो सच्चाई है एक लाख की Salary की, वो एकदम सही है कि आप एक लाख की Salary भी इसमें बनाते हो। और जैसा मैंने कहा कि मिनिमम ये तो आप जैसे ही आप एएलपी एज ए बनते हो तो 50 के से 70 के तो आपका यहां वेरी करता ही करता है, ये चीज इतना तो आपको मिलेगा ही मिलेगा। और जैसे थोड़ा सा अगर आपको ज्यादा से ज्यादा ट्रेन मिलने लगेगा तो जाहिर सी बात है आपकी Salary वन लाख के आसपास अप्रोक्स में आ जाती है। तो आप देख लिए कि Salary इस लेवल के जॉब में, किसी भी गवर्नमेंट जॉब में इस लेवल ग्रुप सी में इतनी Salary आपको नहीं मिलती है, है ना। आप कहीं भी कंपेयर करिएगा कि लेवल टू में आप ग्रुप सी के जॉब में इतनी Salary जहां आपको एलपी में दी जा रही है वो नहीं होती है। तो बहुत बेहतरीन Salary है। धीरे धीरे जब प्रमोशन होता रहेगा तो जॉब भी अच्छा लगने लगता है। थोड़ा शुरुआत में हेक्टिकनेस रहती है कि आपको कोई छुट्टी चाहे कब जब जब चाहे तब बुला लिया जाए, इसीलिए आपको अलग से अलाउंसेस भी दिए जाते हैं। तो कोई दिक्कत कोई समस्या होगी तो आप कमेंट में जरूर पूछिएगा। बाकी लोग जो तैयारी कर रहे हैं एकदम लग जाइए। अगर आपको एएलपी की जॉब लेनी है, क्योंकि सीटें इस बार कम है, मेहनत बहुत ज्यादा करना है आपको, तो कोई समस्या होती है तो जरूर कमेंट में बताइएगा। तो चलिए इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूं। मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए।